Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS Guys, अगर आप UPSC civil services की तयारी कर रहे हैं या किसी भी state civil services examination की तयारी कर रहे हैं तो बिलकुल सही जगा पर आप आए हैं यहाँ पर सभी sources से news को cover किया जाता है जैसे कि The Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो newspapers होते हैं उनकी news को cover किया जाता है PIV के reports को discuss करते हैं राजिसबा television में जो भी important debates, discussion आती है उनको lecture के तुरान cover किया जाता है even EPW, down to earth, योजना जैसी जो magazines होती है उनके articles को भी cover करते हैं तो आप daily, regular अगर classes को attend करेंगे religiously classes को follow करेंगे तो आपको 100% guarantee success मिलेगी और आपका 100% guarantee selection होगा और 100% guarantee selection का बकाइदा proof दिया जाता है नीचे description पर आपको proofs मिल जाएंगे आप check कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो topics cover कराए थे उनी से related questions बने हैं तो फटाफ़र चैनल को subscribe कर लीजे अगर आपने subscribe नहीं किया है तो इवन हम लोग काफी सारे high quality general studies के courses भी offer करते हैं तो आने वाली slides में आपको courses की details भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे channels की information भी आपको provide करा दियाएगी आने वाले slides में और गाईज नीचे description पर टेलीग्राम के channel की link भी आपको मिल जाएगी आप उस channel को भी join कर सकते हैं प्लस discussion group भी है जहाँ पर काफी सारे civil services के aspirants मौझूद है जो की daily basis पर अपने जो भी doubts पगेरा जो होते हैं उनको discuss करते हैं तो आप उसको join कर सकते हैं तो full focus के साथ start करते हैं current affairs की class को but before that ये कुछ courses की details और हमारे channels की details हैं आने वाले कल के IAS IPS officers को मेरे नमशकार तो चलिए class को start करते हैं start करेंगे गई इस paper 1 के पहले topic से तो देखें यहाँ पर बात हो रही है लेमरू elephant reserve के बारे में तो यहाँ पर सिर्फ आपको एक ही चीज़ ध्यान में रखना है कि यह elephant reserve कहां पर है तो आपको ध्यान में रखना है कि 36 गड़ में यह लेमरू elephant reserve हमें देखने को मिलता है तो ये 36 गड़ में ये रिजर्फ है याद रखिएगा आप ये रिजर्फ प्रपोस किया गया था 2005 में अप्रूफ किया गया था 2007 में that is not important for you सिर्फ आपको 36 गड़ यहाँ पर ध्यान में रखना है और इससे बनाया इसलिए गया था कि human और animal conflict यानि कि human और elephant conflict हम लोग को देखने को मिल रहा था इस छेत्र में तो उसे prevent करने के purpose के लिए इससे बनाया गया था और elephants जो थे guys ये Odisha और जारकंट से 36 गड़ के अंदर enter कर रहे थे तो उस पर थोड़ी सी रोग लगाने के लिए ये reserve mainly बनाया गया था अभी ये topic news में इसलिए देखने को मिला है वैसे तो उतना आपको याद नी रखना है news में क्यों था सिर्व इसकी location बस धार में रखने है और फिर भी जान लो awareness के लिए तो अभी यहाँ पर एक controversy सामने आई है यहाँ पर लोग कह रहे हैं कि सरकार जो है वो plan कर रही है कि इस elephant reserve के area को कम किया जाएगा उनिस सो 90-95 square kilometer से घड़ा कर साले 400 square kilometer का area जो है वो इसका कम कर दिया जाएगा क्यों किया जाएगा कम तो लोगों का कहना है कि सरकार जो है वो नहीं चाहा रही है कि यहाँ पर काफी सारी ऐसी koila mine है जो कि इस reserve के कारण जो है वो यूज ना कर पाए राइट क्योंकि reserve के कारण होगा obviously बात है कि eco sensitive zone यह है तो इसके कारण coal mines वगरा वो उपयोग नहीं कर पाएंगे तो सरकार नहीं चाहा रही है कि वो coal mine जो है वो उपयोग ना कर पाए इस area के कारण बड़े area के कारण इसलिए कहा जा रहा है कि इसके area को कम किया जा रहा है तो यह controversy एक प्रकार की और यह भी देखने को मिला है कि hazdeo arania forest का यह part हम लोग को देखने को मिलता है जो पर है तो 36 गड़ थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है सिर्फ इतनी सी चीज जो मैंने भी आपको बताई है सिर्फ उतनी काम की है और वैसे तो mainly जो question आप से पूछा है कि वो simple सा यही पूछा है कि लेमरू elephant reserve अभी news में था बताई है कहा पर है तो you should know कि यह 36 गड़ में उनको बस यह idea होना चीए कि एक नई population policy उत्तरपदेश के द्वारा release की गई है वैसे भी यह draft bill हम लोग को देखने को मिल रहा है यह basically एक प्रकार का draft है right draft bill हम लोग को देखने को मिल रहा है और draft से related question जो है वो नहीं बनते है right मैंने आपको यह वाली बात पहले भी बताया topic है तो you should know कि कौन सी state में किस प्रकार से policy लाई आ रही है तो यह important भी चीज़े है और population related issue की हाँ पर बात हो रही है और इंडिया जो है आप जानते ही कि demographic dividend country हम लोग को देखने को मिलती है हमारी country में US सबसे जादा है और एक यह वाली चीज़ भी कुछ report के थ्रू बताई ग फिर हम लोग 2030 के आसपास है वो number one होने वाले है तो ऐसी काफी सारी reports ने बताया हुआ है और 2045 के आसपास यह report भी सामने आई है कि हमारी country में senior citizen फिर जादा होने लगेंगे क्योंकि अभी जो है वो young generation majority में है जादा मात्रा में है अब आगे चलगी यह young generation बूरी होगी तो फ पहला point तो आपको यह पता होना चीए कि world population day कब हम लोग को देखने को मिलता है तो 11 July को world population day 11 July को observe किया जाता है और इसी दिन पर उत्तर प्रदेश ने जारी करी थी नई population policy इसका main aim क्या है तो इसका main aim हम लोग को देखने को मिल रहा है कि total fertility rate को reduce करना अब what do you mean by total fertility rate तो यह ए ऐसा rate होता है जिसमें एक महिला अपनी reproductive cycle के दौरान कितने बच्चों को जन्म देती है उसको total fertility rate कहा जाता है यह एक महिला simple शब्दों में आपको यह ध्यान में लखने है एक महिला की जो reproductive cycle होती है total जितने समय की तो उस reproductive cycle के दौरान एक महिला कितने बच्चों को जन्म दे सकती है तो that is called total fertility rate अब इसे reduce करना है infant mortality rate जो नवजाज जो शिशू होते हैं जिन बच्चों को जन्म हुआ होता है तो उनकी जो मृत्यू होती है newborn babies की तो उस rate को घटाना है और maternal mortality rate बच्चों को जन्म देते समय जब माताओं की मृत्यू हो जाती है तो उसको इसके लावा इस new population policy को कैसे execute करेंगे ये तो incentive provide कराएंगे जैसे कि सरकारी छुटी मिल जाएगी employment provident fund में कुछ benefit हो जाएगा जैसे private sector के जो लोग है उनको tax वगरा में कि ये new population policy जो है वो क्या सभी में strictly लागू होगी सभी के लिए उत्तरप्रदेश के इंदर तो नहीं ये voluntary है यानि कि जिसको benefit चाहिए वो कर ले राइट यानि कि उसको मलें ये पालंग करें इस population policy का राइट तो इस पर हम बात करेंगे और इसमें एक और most important चीज जो आपको बदत करते हैं तो उनको incentive मिलेगा इसमें contraceptive जो pills वगरा होती न contraceptive pills birth control के लिए तो उसको बढ़ाने की बात की जा रही है यानि कि awareness बढ़ा ही जाएगी और लोग को कहा जाएगे कि लोग contraceptives का उपयोग करें इवन male contraceptives की भी हाँ पर बात हो रही है तो वहली चीज हाँ रहत हो गई है तो policy नई policy का main aim क्या है तो इसमें total fertility rate जिसके बार में आपको समझाया था तो 2.7 से गिराकर इसको 2.1 करना है 2026 तक तो यह 2026 का इनका यह एक target है तो UPPCS की जो तयारी करना है जो student यह वाला target आप specifically थोड़ा से ध्यार में रखेगा UPSC के लिए यह वाले targets important नहीं है बट UPPCS के लिए जरूर important है और 2030 तक 1.7 कर देना है total fertility rate को और देखिए गाईस जो total fertility rate होता है यह 2.1 और 2.2 का जो rate जो होता है यह अच्छा माना जाता है बोला जाते कि एक जगा पर एक छेतर पर अगर total fertility rate 2.1 यह 2.2 है तो it is good it is healthy बट उस से कम जो होता है वो unhealthy माना जाते तो एक प्रकार से इनका जो 2030 का जो यह target है यह सही नहीं है ठीक नहीं है according to analysis अगर हम इस चीज की analysis करें इस article में इसके बार में mention नहीं है बट 2.1 का total fertility rate होता है वो healthy माना जाता है बट यह healthy rate से जो हो कम कर रहे है तो इसमें आगी चलके दिक्क 20% किया जाएगा 2026 तक और 2030 तक इसको बढ़ा कर 52% कर दिया जाएगा तो दो चरनों में एक idea हमें लग रहा है कि यह population policy जो है वो दो चरनों में execute की जाएगी मतलब कि इसके दो टार्गेट से 2026 वाले target को अचीव करना और 2030 वाले target को अचीव करना तो यह भी clarity रखो क्योंकि इसमें हम लोग को differences देखने को बल रहा है दूसरा कि male जो methods है contraception के उपयोग के उसको बढ़ाना है जैसी कि नजबंदी वागरा जो हमें देखने को बलती है तो वो उसको promote करना है males में और इसमें target 2026 कर रखा है 10.8% से बढ़ा कर 15.1% कर दिया जाएगा male contraceptive के मामले में औ और 2030 तक इसको बढ़ा कर 16.4% करना है इसके लाबा maternal mortality rate को reduce करना है यह 197 से घटा कर 1500 कर देना है और फिर 2030 तक 98 करना है even infant mortality rate को भी घटाना है 43 से 32 और फिर 22 करना है और under 5 infant mortality rate यह 47 से घटा कर 35 करना है और फिर 25 कर देना है तो यह आप जो UBPCS की जो भी student तयारी करना है यह target आप याद रखिएगा क्योंकि इससे रिलेट आपसे question आएगा और आप बोलोगे कि सर अभी आपने बोला था कि draft bill से related question नहीं आता है तो वो in general की मैंने बात कर रही थी बड़ यूपी PCS की जो student तयारी करना है उनसे यहाली चीज पूछी जा सकती है आपसे total fertility rate क्या होता यह पूछ लेगी healthy total fertility rate कितनी होनी चाहिए तो उसका एक आपको idea होना चाहिए 2.1 2.2 राइट क्योंकि यह healthy होती है तो इसके बार में भी आपको जानकर नहीं चाहिए ऐसी चीज़े पूछती है UPSC अब focus area इस particular policy में किन-किन चीज़ों पर focus रहा है तो पहली बात तो contraceptive की accessibility की जासादा लोग जो है वो contraceptive का उप्योग करें और यह family planning program के अंडर जो है वो issue की गई है इसमें एक proper system safe abortion का provide करने की भी बात की गई है इसके लाबा new borns और maternal mortality rate याने की infant mortality rate और maternal mortality rate को reduce करना यह इसके focus area है better management होना चाहिए education का health का और nutrition का better management करना है कि जो adolescent जो बच्चे होते हैं 11 साल से लेकर 19 साल की उम्र के है तो उनको education health और nutrition मिलनी चाहिए तो इसका better management करना है इसमें incentive क्या दिया जाएगा तो जो भी लोग जोनके दो या उससे कम बच्चे हैं उनको promotion मिलेगा jobs में इंक्रीमेंट्स दिया जाएगा यानि कि incentive के तौर पर मलबू मिल जाएगा कुछ पैसे वगरा मिल जाएगा account में या फिर जिसे होते बोनस वगरा वो मिल जाएगा house की जो scheme होती घर बनवाने की जो scheme होती उसमें कुछ आपको subsidy दे जाएगी और भी दूसरे पर्क्स जो है employees के लिए वो यहाँपर provide किये जाएगे इसके लबाद public servant है तो वो अगर two child norm को adopt करते हैं तो उन्हें दो additional increment मिल जाएगे पूरी service के दौरान एक तो maternity leave या फिर paternity leave म alliances यानि कि जो इंसान अगर चुटी पर है तो 12 महीने के लिए चुटी पर रह सकता है उसके account पर पूरी पूरी salary आएगी बिना कुछ कटे और 3% की बड़ोतरी हो जाएगी employers contribution fund में तो provident fund जो होता है तो employers की तरफ से contribution होता है उसमें 3% बढ़ा दिया जाएगा और जो की national pension scheme के calendar आता है और जो भी लोग सरकारी employee नहीं है और वो भी अगर population control करने में अगर contribute करते हैं याना कि two child norm को अगर follow करते हैं तो उनको tax में rebate मिल जाएगा जैसे कि पानी के ओपर घर के ओपर घर कल जो loan होता है तो उस पर जो taxes बगएरा है तो उसमें उनको फाइदा मिल जाएगा subsidy भी मिल जाएगी housing scheme के अंदर भेतर तो यह चीज़ आपर बताई आ रही है और देखिए एक बच्चे के parent अगर vesectomy मतलब नजबंदी इसको अगर चुनते हैं तो यह चीज़ बताई आ रही है कि उनका बच्चा जब तक 20 साल की उम्र का होगा तब तक free medical facility जो है वो उनको provide की जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार ने ये भी plan किया है कि ये state population fund एक fund को भी setup करेंगे इन पूरे जो उपाय बताई गए हैं उसको implement करने के लिए और इसमें awareness create की जाएगी draft bill introduce कर रहा है population control को एक compulsory subject के तोर पर भी कि उत्तर प्रदेश के जितने भी secondary schools हैं वहाबर population control पर ए topic जो है subject जो है वो अलग से पढ़ाया जाएगा awareness create करने के लिए और यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जिन लोगों की उम्र यानि की male की अगर हम बात करें तो 21 साल से उपर female की अगर बात करें तो 18 साल से उपर तो इनकी इन couple की अगर शादी होती है तो इनके लिए ये कान population control करने की क्या आवशकता है तो बहुत जादा आवशकता है क्योंकि जब overpopulation होती है अब यहाँ पर मैं यह जो article में लिखा इससे बाहर का कुछ आपको बताना चाहूंगा क्या होता है कि articles तो सभी available है सभी लोग पढ़ सकते आडिकल newspaper में सभी available है बट आपको अगर exam crack करना है तो you need to go one step forward आपको एक step forward जाने की सकता वशकता है आप यहाँ पर mention करेंगे poverty गरीवी क्योंकि यहाँ पर भी वैसे लिखा यही हुआ है but clarity के साथ नहीं लिखा राइट जैसे कि जादा population होगी तो जादा population होगी तो proper तरीके से resources जो है वो distribute नहीं होगे राइट जैसे कि ए एक खेत है example के तौर पर imagine करो एक खेत है उस खेत पर खाने वाले यानि कि उस खेत पर जो production होता है उसको खाने वाले 5 लोग है अब वो 10 लोग हो जाए तो पहले अराम से सब 5 लोगों का पेट भर रहा था अब बिचारों को आधे पेट सोना पड़ रहा होगा तो यह क्या ह पा रही है लोगों को तो यह तो एक बात हो गई यह वाली कि रिसोर्ट से अगर हम लोग इस चीज़ को देखें प्रडक्शन से अगर हम इस चीज़ को देखें तो ज्यादा पॉपलेशन होगी तो distribution proper नहीं होगा तो पर यह दिक्कत है आएगी जैसे गरीबी भी उनमें से सरकार का major जो reserve है रही जैनि कि जो सरकार की जो income आप कह सकते हो वो कहा पर जाएगी इन सब चीजों में चलिए आएगी राइदर दन investment करने की जगा रैदर दन development करने की जगा subsidy में जाती रहेगी तो यह बड़ा दिक्कत वाली कहानी है अगर यह चीज होती रहेगी तो country develop नहीं करेगी country में growth नहीं आएगी क्योंकि सरकार mainly अपना जो कमाई है main तौर पर जो reserve है सरकार के पास वो किसको देगी गरीबों को देगी उनकी basic और daily needs को fulfill करने में यह पैसा ल चार में हमने पहले भी चर्चा कर चुकी है तो main चीज आपके आपकी जो understanding create होनी चाहिए वो यह होनी चाहिए कि अगर किसी country को अगर develop करना है growth चाहिए उस country को तो यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि उस country में over population नहीं और दूसरी बात अब जब जिस country में over population होगी उस country के ज् source property distribute नहीं होगा तो ज्यादा लोग मान लेते हैं हम लोग गरीब एक general phenomena की अगर बात करें तो वहाँ पर लोग गरीब है तो सरकार का ज्यादा पैसा किसमें आ रहा है subsidy में जा रहा है अब वहीं आप यह चीज सोचो अब सरकार के पास पैसा आता कहां से सरकार के पास पैसा है जो लोग tax देते हैं taxpayer के तुरू जैसे आप लोग है मैं हूँ तो हम लोग क्या कर रहे है taxes सरकार को pay कर रहे है अब अगर ज्यादा population गरीब हो जाती है ज्यादा population सरकार की उपर dependent हो जाती है तो ज्यादा पैसा सरकार की जेब से उनको fulfill करने में लगाये जाएगा और फिर सरकार अपनी दूसरी development needs को fulfill करने के लिए क्या करेगी taxes बढ़ाएगी जो कि आज की rate में इंडिया की case में हम लोग क्या देखते है taxes इतने जादा क्यों है रही क्योंकि सरकार को manage करना है पूरी चीज है और अगर manage नहीं करेगी तो deficit बढ़ेगा तो balance of payment crisis आएगा तो economic crash हो जा दूसरा point economic के subject में आपको सबसे पहले जो clarity रखनी है वो practical और economic छोड़िए आप किसी भी यानिकी topic की अगर आप तयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको civil services के अंदर practical world से अपने topic को जोड़ना है तो यह सब चीज़े जो मैं आपको बता रहा हूँ यह सब चीज़े यह article में आपको नहीं मिलेंगी यह understanding develop करनी है मुझे कल एक student ने पूछा था regular follower है कि सर critically और मैंने आपको बहले ही बताया था critically analysis का मतलब क्या होता है तो critically analyze करने के मतलब यह होता है कि आप एक step forward जाकर चीज़ों को समझें और बहतर तरीके से और फिर उसके solution की बात करें क्योंकि हर बार problems जो होती है उनको तो हर को बता जाता है यह problem है उसको solve आप कैसे करोगे तो चलो अब बात करते हैं कि इस problem को कैसे solve किया रहेगा तो over population over population होगे और economy में यह बहुत बढ़िया चीज़ है economy में यह बहुत बढ़िया चीज़ है कि जहाँ पर आपको problem मिलेंगी जहाँ पर आपको problem मिलेंगी वो ही उसका solution होगा तो अभी problem क्या है population बढ़ रही है over population में तो solution क्या है population को कम कर दो और कैसे कम करेंगे various measures के तो कम करेंगे यह भी चीज़ होती है economic से कर आप subject को अच्छे से पढ़ने की सकोशिश करेंगे जड़ से तो आपको बहुत सारी चीज़े इस प्रकार की सुन में आएंगी कि जहाँ पर आपको problems दिख रही है वहीं के वहीं उसका solution आपको सामने निकल गया आएगा तो आपको यही करना है critically analytics का मतलब कि आपको problem दिखी तो उसका आप बिल्कुल ऐसा solution निकाले है एक line में जो अच्छा हो अभी क्या हम देखने हैं कि सरकार का इतना पैसा जो है इतना कमाई ज कर रहा है तो अगर सरकार की जाधा income जाएगी किसमें गरीबों के upliftment में तो taxes बढ़ेंगे और सरकार अगर tax कम कर देती है तो balance of payment का crisis आगे चल गया जाएगा तो वो भी हमारे लिए दिक्कत वाली बात है तो हमें क्या करना चाहिए कि main जो जड़ है यह population तो इसको हमें reduce करन में आई होगी जो मैं आपको बताया और issues और concerns इस bill से related क्या है तो एक तो महिलाओं की जो health है उसको यह risk में डाल देगा महिला का स्वास्त और कल्यान है उसको यह संगट में डालने वाली यह बताई आ रही है policy कैसे संगट में डालने वाली policy बताई आ रही है तो एक तो यह है कि घर परिवार में वैसे ही हमारी आपकी society में अभी भी जैसे at present time भी अगर हम लोग बात करें जितने यूवा जो है वो समझदार है demographic dividend हम लोग को देखने को मिलता है तो अभी भी इतनी यूवा population होने के बावजूद भी समझदार ही अभी भी नहीं है अभी भी महिलाओ महिलाओं के उपर होता है घर परिवार में तो इसमें क्या होगा कि महिलाओं को ही रिस्क में डाला जाएगा उनको contraceptive का burden महिलाओं के उपर ही गिरने वाला है आने वाला है और female sterilization बढ़ जाएगा हमें बढ़ाना किसको है population control करने के लिए इनको की नजबंदी वगरा करें यानकी male sterilization को बढ़ाना है mainly और या फिर वो protection का उपयोग करें males वगरा बट ऐसा होगा नहीं female को pills वगरा दी जाएगी जो कि ultimately उनकी health को deteriorate करेगी खराब करेगी और देखिए इस प्रकार के अगर कुछ सक्त population control हम लोग को जब देखने को मिलेंगे तो unsafe abortion की practice भी बढ़ लोग चाहते हैं बेटिया नहीं चाहते बेटे को चाहते हैं तो यह बड़ी एक घडिया चीज इंडिया के अंदर हमें देखने को मिलती है और सालो सालो से ही और इवर आज भी हम लोग witness करने इस चीज को तो इसमें महिलाओं की जान थोड़ी सी खत्रम में पढ़ सकती है और अंसेफ अबॉर्शन होगा आप कॉंटर सिप्टे पिल साही दरी के सोपयोग में नहीं ली जाएगी तो यह सब चीज और महिलाओं के उपर में प्रेशर पड़ेगा तो यह इसके कुछ इशूस हम लोग को इस बिल से जुड़े होए नजर आ रहे हैं तो यह था पूर इसली सिवल सर्विस्स की तयारी करने हैं तो कोर्स को आप जॉइन कर सकते हैं यह में सांसर राइटिंग कोर्स यहां पर है उसकी डीजल से स्क्रीन पर दी हुई है और बाकी एंड में और भी काफी सारे हमारे जर्नल स्टेडीस के कोर्स अविलेबल है तो लेक्चर क्या करते हैं कि इन लोग अपनी डिवाइस को कुछ इस प्रकार से बनाते हैं कि इसमें वो रिपेर को ऑप्शन नहीं चोड़ते हैं उनकी डिवाइस अगर एक बार आउटडेट हुई या खडाब हुई तो फिर अपग्रेडडेट डिवाइस लेनी पड़ेगी जो environment के उपर इसका major impact पड़ता है तो इसी चीज़ को कम करने के लिए especially e-waste electronic waste को कम करने के mainly purpose के लिए यह right to repair movement हमें देखने को मिल रहा है इसमें और भी काफी सारे इसके purpose हैं आप इसको add-on कर सकते हैं जैसे कि for example कि अब क्या होता है कि आप एक device है ठीक है अगर वो device खराब हो गई तो आपके पास अगर उसके पास कोई आपके option ही नहीं उसको repair कराने का तो आपको फेकना पड़ेगा मतलब कि आपका पैसा जो है वो आपको नई device में invest करना पड़ेगा फिर तो इससे क्या होता है कि जो consumer से उनको बड़ी difficulty आती है कि जो कोई product ठूड़ गया है तो उसको फिर फेकना एक lot option बच जाता है उसको repair कराने कोई option नहीं है तो उससे क्या हो रहा है consumer का ज्यादा पैसा इसमें लग रहा है और इसमें फायदा कि इनको होगा repair shop अगर होगा काफी फायदा होने लगेगा पर इंडिया की case में ऐसा नह नहीं करने लगते हैं मेरे घर तो बहुत जादा ऐसा कि कुछ भी चीज़ खराब होती है पाब बिल्कुल उसमें इंजीनियर बन जाते हैं उसको शुरू करने लगते हैं चलो यह बात अच्छी भी है और वैसे अगर developed country अमेरिका की बात करें तो लोग खुद ही करते हैं अ एपल company है यह option छोड़ती नहीं है कि आप जो है वो अगर बाहर market में अगर खुलवाते हो रिपेर करवाते हैं तो उसमें वो फिर बाद में आपके device को अगर कुछ होता है और आपको अगर company के पास जाना होता है तो वो company accept नहीं करीए एक आपने अगर अपने device को कही बाहर खुलवा दिया यानि कि Apple के unauthorized store में अगर आप अपने mobile को खुलवागर repair करवा देते हो तो फिर वो फिर कोई option नहीं छोड़ती आपके बास और वो क्या कोई भी company option ऐसा नहीं छोड़ती है यह वाली चीज हमें देखने को मत रही है तो इस goal का पूरा movement कि companies जो है वो spare parts बना बहुत सारी ऐसी car manufacturing company भी बहुत बार करती है उनके spare parts सिर्फ उनी के बास मिलेंगे आपको दूसरे third party के बास नहीं मिलेंगे तो यह चीज हम लोग को देखने को मिलती है और tools हुए जैसे कई बर nuts वगर भी होते है nuts वो अपने अलग type के nut बना रही है आजकल Apple की company mobile को खोलने क के लिए अपने अलग type के nut और आपको बता है कि पेजकास जैसे है पेजकास है पेजकास की मदद से nut खोल सकते हो अब उनका nut का design ही ऐसा है कि उसमें कोई special tool की जरूए पढ़ती है उसको खोलने के लिए तो यह वाली भी दिक्कते है और information भी नहीं देती है कि कैसे अगर device को कुछ होगा तो कैसे repair कि यह सब चीज़ें सर्फ उनके authorized store पर जाती है तो अब लोग सोचते अब authorized store पर चले जाएं जैसे एक्जामपल की तौर पर example BMW का ले लेते हैं ठीक है example चलो BMW का example ले लेते हैं चलो BMW भी छोड़ो आप Apple का ही ले लो अब Apple की screen अगर आप सुधरवाने जाओगे बिल्कुल Apple के store से authorized store से तो बेंड बज जाएगी और वहीं आप अगर किसी third party के पास सले आओगे तो फिर भी आपको राहत मल जाएगी रइट बट काफी सारे लोग जाते नहीं अब ऐसे product जो लोग use करेंगे obviously बात है कि वो थोड़ना risk में डालेंगे हो सोचेंगे गिए third party में जाने की ब पता होने चीए और इस moment की जड़े हम लोग को देखने को मिलती है इसकी शुरुआद हो गई थी 1950 से ही और देखिए ये moment क्यों स्टार्ट हुआ था क्या मोटिफ था इस moment के पीछे तो हम देखतें कि electronic manufacturers क्या करते हैं ये एक culture को encourage करते हैं plant obsolescene के culture को encourage करते हैं obsolescene का मतलब यह होता है simple चाहिए कि ऐसी process जो कि obsolete हो यानि कि outdated और no longer use वाली हो मतलब कि एक प्रड़क्ट आप manufacturer से खरीद हो उसके बाद फिर आप मला आपके सिर्फ एक ही option बचना चाहिए कि वो प्रड़क्ट जो है वो क्या हो जाए मिला आपको उसको फेगना ही है मतलब नए प्रड़ को लेना पड़ता है उसके आइवर्ज में तो यह काफी जदा electronic manufacturers इसी चीज़ को काफी जदा प्रवड करते हैं कि उससे उनको business मिलता है profit मिलता है right electronic manufacturer को profit कैसे मिलेगा Apple आप देख लो हर एक साल में वो नया प्रड़क्ट लेकर आता है लोग पुराने प्रड़क्ट को हटा इस mobile को shift कर दें तो यह वाली हरकतें बहुत जादा है और आज की रेट में बहुत जादा बढ़ भी गई है इस प्रकार से company बहुत कमारी करोलो अर्बो रोपे कमारी है तो इसमें क्या हो रहा है ऐसी हरकतों के कारण environment के उपर pressure पढ़ रहा है क्यों environment के उपर pressure पढ़ रहा ह तो इसके बारे में हमने बात करी इवेस्ट जनरेट हो रहा है काफी जादा और consumer obviously बात है कि consumer की हलक खड़ा हो रही एक तो वो repair भी नहीं करा पाएगा और अगर repair करने का option है तो authorized store में है और authorized store में repair करना बहुत ज़्यादा महंगा पढ़ जाता है जैसे होता है कि हाती तो फ repair करने में बैड़ जाएगी और देखिए right to repair का benefit जो है वो small repair shop को काफी जाद मिलने लगेगा और साथी साथ right to repair laws भी काफी सारी countries के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है काफी सारी countries के अंदर ये कानून भी लाया जा रहा है जैसे कि USA UK की आप बात करो तो यहाँ पर हम लो intellectual property को ऐसे open up मत करो राइं मतला की इनकी ये खुद के intellectual property है इनके खुद के product है और अगर आप third party को अगर इस प्रकार से option दे दोगे third party repair service को option दे दोगे तो इसके कारण exploitation होगा इनकी safety और security devices जो है उस पर impact पड़ेगा तो अपनने बोला जूट बोल रही है लोग इनको profit से मतल सब्सक्राइब नहीं है तो अब वह क्यों बोलेगा इसा दूसरे option जूट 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 तो बोलेगा और साथी सथ बोलने की यह तो बड़ी डेटा security पर साइवर security पर बड़ा खत्रा हो सकता है इस प्रकार से गर right to repair दे दिया जाए तो तो हमें पता है कि यह लोग जूट बोल रहा है तो यहले चीज़ है इसके बार में आपको बेसिक सा आइडिया होना चाहिए जानकारी बस होनी चाहिए अब देखो महराश्ट के अंदर February से ही कोई भी speaker नहीं है महराश्ट की state legislative assembly में और अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि deputy speaker जो है speaker के बदले में स्पीकर की post vacant है तो deputy speaker जो है वो प्रिसाइट कियो है यानि कि वो समाल रहे है उसको state legislative assembly को इवन लोग सबा और काफी सारी state की assembly में हम लोग को deputy speaker भी नहीं देखने को मिलते हैं तो यह चीज़ भी आप देखेंगे कि कही पर deputy speaker है कही पर नहीं है कही पर speaker है speaker नहीं है तो उसक आप से यह सब चीज़े तो ऐसे ही है आप से जो question पूछा आएगा वो speaker और deputy speaker से related पूछा आएगा तो देखो speaker और deputy speaker के बारे में किस article के अंदर mentioned है तो आपको article ध्यान में रखना है लोग सबा के लिए article 93 बात करता है deputy speaker के बारे में और इसके बार में state legislative assembly के बारे में article 178 ब speaker और deputy speaker से related है हमें देखने कोमता है लोग सबा और state legislature जिसमें बताए जाते हैं कि president और governor जो है वो date बताते हैं कि speaker का election किस दिन होगा तो speaker के election के लिए date किसके द्वारा बताए जाता है कि कब होगा, किस दिन होगा election speaker का, तो president और governor के दौरा, president या फिर governor के दौरा, लोगसाबा के मामले में president, राज जी के मामले में, state के मामले में governor, ये बताते हैं कि किस दिन election रखना है, speaker के लिए, और deputy speaker के जब election की बात होती है, तो कौन decide करता है कि deputy speaker के election की date कब होनी चाहिए, तो वो decide करता है speaker, तो ये एक आप process थोड़ा ध्यान में रखना, कि election कब होगा, speaker का वो decide करेंगे, president parliament के मामले में, यानि कि लोगसाबा के मामले में, और इसके मामले में, state legislative assembly के मामले में, governor decide करेंगे कि उनका speaker का election किस दिन होगा, फिर speaker का election होगया, फिर speaker decide करेंगा कि deputy speaker का election जो है, वो किस दिन होगा, तो ये वाली बस process आप थोड़ी पहले तो ध्यान में रखना, और speaker और deputy speaker, ये कहां से चुने जाते हैं, तो ये house के ही सदस्य होते हैं, उसी house से चुने जाते हैं, जैसे कि लोगसभा के जो speaker होंगे, ये deputy speaker अभी तो नहीं है, बड़ speaker होंगे, तो वो लोगसभा के ही सदस्य होंगे, state legislative assembly के जो speaker होंगे, वो state legislative assembly के ही सदस्य होंगे, तो ये वाली भी clarity रखो एक आप, अब इनके roles और function क्या होते हैं, एक तो principal spokesman होते हैं, आपने देखा होगा कभी मौका मिले तो दे राजी सबा के, तो वाली चीज होती है, बड़ आपको देखना चाहिए, ये सब चीज़े, इसमें देखने में एक तो आप त्योरी जो पढ़ रहे हो, ये सब चीज़े आप पढ़ रहे हो, तो जब practical चीज़ों को जब आप सामने देखते हो, तो और अच्छे से understanding build-up होती के, यानि कि लोग सबा और राजी सबा, इनकी जब joint sitting हमें देखने को मिलती है, तो speaker जो होते हैं, वो preside करते हैं, यानि कि speaker ऊपर बैठे रहते हैं, और meeting करवाते हैं, आपने देखे यह को टीवी में, और speaker के decision, जैसे कि कोई भी bill जो है, वो money bill है की नहीं है, उसको निर्ध party से elect होकर आते हैं, और ऐसा कहीं भी constitution के अंतर नहीं लिखा, यह practice चली आ रही है, इस अधार पर हमें देखने को मिलते हैं कि generally speaker ruling party के होते हैं, तो point to be noted, और independence speaker की independence के लिए constitution ने ये चीज़ ensure करी है, कि speaker independent तरीके से कारे करें अपने, तो उनकी जो salary होती हो consolidated fund of India के उपर हमें देखने को मिलती है, और parliament में इनकी salary को लेकर कोई भी voting वगरा नहीं होती, तो यह चीज़ है, जो कि इनकी post को independent बनाती है, और साथ ही साथ, member जो parliament के हमें देखने को मिलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ speaker को ही address करते हैं, मतलब कि आपने देखा होका, जब MP खड़े होकर भोलते हैं, right, house के अंदर, तो MP किसको बोलते हैं, speaker, madam को बोलते हैं, right, बोलते हैं, आपने कहीं बार सुना ओँए speaker, maidam, यह हमारी बात है, यह सुनी है, right, तो वो direct दूसरे MP को नहीं बोलते हैं, वो direct उनकी जो बात होती है, वो उनका जो message होता है, वो speaker को होता है, और माना यह जा और इनकी time limit क्या होगी कहीं पर भी नहीं लिखा है तो यह वाली clarity भी आप अपने mind में रखिएगा कहीं पर भी नहीं लिखा है कि speaker के जो election जो होगे वो कितने समय में करवाने है और election की process क्या होगी कहीं पर भी नहीं लिखा है तो point to be noted यह legislature के उपर छोड़ दिया गया है की तौर पर अगर states की बात करें हर्याना और उत्तरप्रदेश की तो इन्होंने एक specify किया है time frame हर्याना की case में हमें देखने को मुलता है कि speaker का election होता है right speaker का election तो जैसे ही general election होता है house का तो उसके बाद तुरंत जो है वो speaker का election हो जाता है और फिर 7 दिन के अंदर-अदर deputy speaker भी elect कर दिये जाते हैं तो यह हर्याना का case है और rules भी जो है वो इस प्रकार से specify किये गए हैं कि अगर post vacant होती है जैसे for example speaker की post vacant है तो आप तुरंत 7 दिन के अंदर-अंदर में लेजिसलेचर के अगले election के 7 दिन के अंदर-अंदर तुरंत जो है वो उसकी post को fulfill करें right तो यह पंदर-अंदर-अंदर आपको election कराना उत्तरपदेश के case में और deputy speaker के case में डेट जो है election की वो speaker decide करें और 30 दिन के अंदर-अंदर तो वेकेंसी को fulfill करना यह वाला प्रावदान यहां पर उत्तरपदेश ने दिया हुआ है तो यह कुछ basic सी details है बढ़ UPSC level के लिए आपको स अब अगर आप UPCS की या हरियाना की तियारी कर रहे हैं तो यह थोड़ा सा ध्यान में रख लेना यह लिमिट वगरा अब देखिए speaker के बारे में कुछ चीजे go through करें तो आप जानते प्रेसाइडिंग officer है house के ही है राइट लोगसभा के अंदर और speaker जो होते हैं लोगसभा के तौर पर और हाला कि हमें देखने को मिलता है कि एक convention चला आता है कि ruling party या majority party जो होती है उनी मेंसे ही एक candidate speaker के पत के लिए चुना जाता है इनके functions और इनके power क्या होते है तो इसके लिए आप school के monitor के function को थोड़ा सा ध्यान में रखे है कि school के monitor का function क्या होता है कि discipline maintain करके Parliament की sitting को ये control करते हैं और उसके कारियों को control करने का मिली इनका काम हम लोग को देखने को मिलता है और speaker की independence की बार में हमने बात करी ली कि consolidated fund of India के उपर इनकी salary charge की जाती है और Parliament में इनकी salary को लेकर कोई voting नहीं होती और देखिए वैसे तो speaker vote डालते नहीं है तो यहाला point आप ध speaker की तरफ देखा जाता है और speaker फिर अपने vote को डाल कर final फैसला लेते हैं तो यहाली चीज़ आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखने हैं कि जब ruling party और opposition party के बीच में कुछ votes का tie हो गया अगर तो उस समय speaker जो है वो उस समय अपने vote का इस्तमाल करते हैं तो यहाली चीज़ इस related जब resolution house में आता है और उस समय अगर कुछ tie हो गया तो भी speaker जो है वोट नहीं डालेंगे तो यहाला point भी आपको clear रखना है कि इनके removal के लिए यह vote नहीं डालेंगे मतला ऐसा नहीं होना चाहिए कि इनके removal के लिए obviously वात है वो तो फिर पक्ष में डालेंगे नहीं इनको कोरम का मतलब क्या होता है अगर house में जैसे house की total membership है उसमें 10% member या 110 जो member होते है उसको quorum मोलते है तो ऐसा माना जाता है कि house जो है वो उसकी sitting तब ही बैठती है जब house के total membership के 10% लोग वहापर उपस्तित हो तो अगर वहापर 10% लोग उपस्तित नहीं है तो यह agent कर दिया जात है house को या house की meeting को right और मैंने आपको अदाए कि यह क्या होते है यह monitor होते है class के तो house की monitor होते है discipline को ensure करते है decorum house का बना रहे तो उस पर यह mainly काम करते है right speaker देखते हैं कि अगर कोई member सहीं तरीके से behave नहीं कर रहा है उसका behavior पार्लेमेंट के अदर अच्छा नहीं है तो उसको punish भी किया जा सकता है उसको suspend कर गए और speaker decide करते हैं यह सामने बात करी कि एक bill money bill होगा या नहीं होगा और speaker के decision को challenge नहीं किया जा सकता है और speaker जो है वो final और soul authority है यह allow कर सकते हैं अलग-अलग प्रकार के motion को resolution को pass होने से जैसे कि no confidence motion pass होना है कि नहीं होना तो speaker decide करेंगे final authority यह ह कोशन होते हैं तो उस पर final authority जो होती वो speaker की हमें देखने को बिलती है और speaker जो होते हैं लोग सभा के यह अब देखिएगा जैसे सरकार गिर ठीक है मैंने आपको क्या बता है majority party से आते हैं speaker अब सरकार गिर गई मतलब assembly खाली हो गई बट जब assembly खाली हो जाती है तो भी speaker जाते नहीं है जब नई जब सरकार बनती है और फिर से पूरी assembly आती है तो आप यह कह सकते हो कि जब नई सरकार बनती है उसका जो पहला दिन होता है तो उसमें पुराने speaker महाँ पर रहते है यानिकि पिछली सरकार क पिर नए स्पीकर का चुडाव होता है तो यह चीज़ हमें देखने को मिलती है तो जब जब असम्मली डिसॉलूशन हो जाती है निकि असम्मली गिर गई डिसॉल्व हो गई भंग हो गई तो उसके बाद भी जो है वो ओफिस पर रहते हैं वो ओफिस छोड़ते नहीं है और उनका उफिस तब तर चलता है जब तक एक नए असम्मली की पहली मीटिंग हो जाए और एक नए स्पीकर इलेक्ट हो जाए तो जब नए स्पीकर आए तभी वो अपने पोस्ट को जो है वो छोड़ेंगे तो यह अला पॉइट बहुत इंपॉर्टनेंट है ध्यान में रख कि जिसनकी सरकार गिर गए इंडो कॉंफिटेंस मोशन पास हो गया मंतुर सरकार गिर गई तो फिर स्पीकर को भी अपनी पत्स को छोड़ना पड़ता है एज उसमें लिख भी देंगे ऐसे करके स्टेडिमें कि एज स्पीकर जो है वो मेजॉरिटी पार्टी से बिलॉंग क लगाना कि अब अब आव जी बाते कि अब जब नई मीटिंग होगी तो नई मीटिंग में कोई ना कोई तो चाहिए मीटिंग को परसाइट करने के लिए रहाइट तो वो स्पीकर हम लोग को देखने को विलते हैं वहाँ पर आलड़ी ही रहते हैं तो यह जीज़ आप होते हैं लोग सभा के वो automatically disqualify हो जाते हैं अपनी पोस्ट से अगर वो member of parliament नहीं हो तो मनलब कि अगर उनने member of parliament के पद से स्तीफा दे दिया MP MP से स्तीफा दे दिया तो फिर वो वो नहीं होंगे फिर मान की चलो speaker नहीं होंगे क्योंकि मैंने आपको बताया था नहीं starting में कि member of parliament ही speaker हो सकते हैं house से ही speaker को चुना जाएगा दूसरी बात अगर वो resignation दे दे अब question यहां से ही बन सकता है कि speaker resignation किनको देते है deputy speaker को तो speaker अपने resignation को pass करते है deputy speaker को वो इसलिए क्योंकि speaker की पोस अब खाली होती है तो deputy speaker के तोर पर आक्ट करते हैं और तीसरी condition जब अगर वो central government में या किसी भी state government में अगर किसी post में appoint कर दिया जाते हैं office of profit को hold करते हैं तब उस समय हमें देखने को मिलता है कि उन्हें हटा दिया जाते हैं डिस्क्वालिफा हो है कि court को यह चीज डिक्लेर करनी है और अगर वो डिक्लेर हो जाते हैं undischarged insolvent के तौर पर मतब कि दिवालिया घोशित हो जाते हैं तब उस समय हमें देखने को मिलेगा कि उन्हें speaker की पत से हटा दिया जाता है और अगर वो दूसरी तौर पर हम देखते हैं कि normal cases में जब टाय होता है तो speaker अपने vote cast करते हैं तो यहाँ पर वो नहीं करेंगे और साथ ही साथ chairman होते हैं यह सभी के सभी parliamentary committee के राइट यह वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो भी committee इनके दौरा committee rules committee तो यह directly speaker की chairmanship के अंडर हमें देखने को मिलती है और कोई भी procedural problem होती है committee के functioning को लेकर वो इनके पास बेजी जाती है direction के लिए speaker के पास बेजी जाती है direction के लिए तो यह था पूरा overall topic but मैं आपको एक बार जो हमने पढ़ा है इसको मैं revise करवा देता हूँ अच्छे से जैसे कि और बहतर तरीके से यह topic आप लोग का clear हो जाए speaker और deputy speaker के इस topic को और अच्छे से देख ले तो article 93 और article 178 आपको थोड़ा से ध्यान में रखना है यहाँ पर सौरी राजसभा हो गया यह state legislature है right state legislative assembly के मामने में 178 लोग सभा के मामने में article 93 और हमें देखने को मिलता है कि जो यह होते है speaker जो होते हैं वो house के ही member होते है house के ही सदे सी होते है house से ही इनने चुना जाता है usually majority party जो होती है ruling party जो होती है उससे speaker चुने जाते है speaker money bill के उपर decide करते हैं या फिर एक bill के उपर decide करते हैं कि वो bill money bill माना जाएगा या नहीं माना जाएगा इनके election के बारे में कही पर भी constitution में mention नहीं किया गया है कि कितने समय में इनका election होगा बट हाँ अलग-अलग states ने अलग-अलग अपने नियम बनाए हुए है हमने हर्याना और उत्तरप्रदेश के बारे में देखा है इनके नियम की बात करें गई तो सभी member में से इनको elect किया जाता है simple majority से इनका चुराव होता है और साधी साथ इनकी voting power की बात करें तो इनको को कोई voting power नहीं दी गई है मंदब की house के अंदर यह वोट नहीं डालेंगे बट अगर टाई हो जाता तो यह अपना वोट डाल सकते हैं और speaker अपना resignation देते हैं deputy speaker को इतने points आपको ध्यान में रखने चाहिए राइट जो की prelims में revision के लिए काम करेंगे आपको वैसे तो पूरा topic में जो आपको पढ़ाया वो इसलिए क्योंकि कहीं से भी quality में तो कोशन उठागर पूछ लिया जा सकता है तो आपकी हर एक चीज से related understanding build-up रहनी चाहिए और hopefully आपको ये पूरा topic अच्छे सन में आगया होगा अब paper 2 से related से इतनी topics थे ना हम लोग paper 3 के topic की दरब आगे बढ़ रहे हैं अब यहाँ पर बात हो रही है Brian Barthiansis के बारे में Brian Barthiansis तो यह बताया जा रहा है कि Indian Minute जो एटार्टिका में है इन्होंने एक नई प्रजाती लंगवादि काई को government जिसे sayos हम लोग बोलता है तो नई प्रजाती काई की इन्होंने खोच करी है तो देखो question यह बनेगा Indian scientists तो खोच करी है यह पक्का है आप से location वाली चीज़ पूछती आगी तो एंटार्टिका आप ध्यान में रखना तो इतनी डीटेल जो मैंने भी आपको बताई है इस topics related सिर्फ इतनी सी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि एक plant की species जो है वो discover हुई है लगभग 40 सालों में Indian Antarctic Mission में राइट वैसे तो यह चीज़ काम भी नहीं है जो चीज मैंना आप पेट्रोल पे भी चले गैसोलीन पे भी चले और जो मिक्षर जो होता है इतनौल ब्लेंडिंग का इतनौल ब्लेंड करके जो मिक्षर जो हम लोग बढ़ा रहे ना आज की रेट में हम लोग काम कर रहे है इतनौल ब्लेंडिंग की ओपर इसके बार में पहले भी हमने चर्च हो जाता है तो वही चीज़ हम पर बता है यह आप अपने इंजन को आप ऐसे बनाओ manufacturing company इसको यह कहा जा रहा है कि अपने इंजन को ऐसे modify करो कि वह petrol भी ले ले gasoline पर भी चले और ethanol mix ethanol blending पर भी चले यानि कि हम अगर ethanol को petroleum के साथ mix कर दें तो भी वह सई से चले कोई problem ना है गाड़ी की efficiency में तो यह चीज़ हमर पता जारी और union government जारी करेगी कुछ नई guideline कि कैसे FFVs जारी की flexible fuel vehicle यह flex fuel vehicle जो हमें देखने को मिल रहे न तो वो कैसे जो है वो उपियोग किये जा सकते हैं तो उस पर guideline जो है वो जारी करेगी सरकार guideline में एक specify engine configuration होगा यानि की engine का configuration होगा और भी गाड़ियों में दूसरे changes क्या रखने हैं उसके बार में बताया जाएगा जिसके चलते fuel mix जो है जो use किया जाएगा गाड़ी में तो उसके दौरान गाड़ी चल सकी कोई problem ना है flexible fuel vehicle या फिर simple flex fuel vehicle FFVs यह क्या है तो यह modified version है गाड़ियों का कि गाड़ी जैसे मैं आपको बता है gasoline पर भी चले petrol पर भी चले जो कि अलग-अलग ethanol blends के साथ mix किया जा सके है अब सभी प्रकार के blends को mix करने की हावर बात हो रही है और साथी साथ unblended fuel तो normal fuel पर भी चले और blended fuel पर भी चले तो ऐसा engine होना चाहिए गाड़ी का तो इस पर guideline जो है वो जारी की जाएगी और compatible engine होना चाहिए जो की 84% से भी जादा ethanol blended petrol यानि आप petrol में 84% से भी जादा ethanol डाल दो तो भी गाड़ी आपकी सही तरीके से चलनी चाहिए compatible होना चाहिए आपका engine इस प्रकार की blending से है तो इस पर guideline जारी करेगी सरकार इसका main aim यह है कि आज की rate में हम लोग जो fossil fuel पर जो dependent है यानिकि petroleum की उपर dependent है तो उसको reduce करना है क्योंकि ethanol अगर हम लोग मिलाएंगे petrol में तो अविसी बात है कि petrol कम use किया जाएगा और alternative fuel ethanol हमें देखने को मलता है 60 से 62 रुपे प्रती लीटर यह मिल जाता है petrol आज की rate में 100 से उपर जो हो चूरा है आप जानते ही है तो यह 60 और 62 रुपे प्रती लीटर की cost म अविलेबल हो जाएगा ethanol मतलब की हर लीटर पर 30 पर 30 रुपे consumer को बचेंगे तो consumer का काफी अच्छा फाइदा है इंडिया के अंदर vehicles को allow किया जा रहा है कि vehicles यहने की guidelines लाई जा रही है और मतलब car manufacturing companies है engine manufacturing companies है तो उनको यह guidelines दी जाएंगी कि किस प्रकार से वो अपने engine को configuration करें कि जिससे की engine जो है वो petrol के साथ जब ethanol को mix करेंगे तो यह blended जो हम लोग को मिश्रन देखने को मिलेगा mixture देखने को मिलेगा तो उसको आसानी से जो है वो engine ले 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 और यह गाडिया जो of petroleum and natural gases के द्वारा January 2003 में ही launch किया गया था इंडिया आज की rate में surplus production पर इंडिया हमें देखने को मिल रहा है corn के मामले में यानि की भुट्टा जो होता है भुट्टा मक्का उसके मामले में sugar के मामले में और wheat के मामले में और हमने अपनी policy लेकर आए है कि अगर जब surplus होगा हम हमारा production तो उस surplus production को भी हम उपयोग करेंगे किसमें ethanol को बनाने में तो यहली चीज़ आ गई है कि ethanol को बनाया जाएगा ethanol program के तहित और हम जो है वो surplus production को कि surplus अगर surplus है यानि कि ज्यादा मातरा में हमने production कर लिया तो वो क्या होगा उसका use नहीं करेंगे तो क्या होगा waste हो जाए और इसते फाइदा ultimate कि किसान को भी मिलेगा किसान को उसकी कीमत जो है वो जल्दी मिल जाएगी किसान को परिशान नहीं होना पड़ेगा क्योंकि problem क्या है इस हमारे देश में मैं आपको एक और चीज़ दाता हूं अब एक question है इसका जवाब मुझे ज़रा नीचे comment box पर लि A जिस समय मौनसून अच्छा होगा उस समय किसान को नुकसान होगा B जिस समय मौनसून बुरा होगा खराब होगा मौनसून उस समय किसान को नुकसान होगा C दोनों A और B दोनों बताओ इसका क्या correct answer है तो आप लोग को पता है मौनसून अच्छा होगा तो किसान का क्या हो लो flood आ गया बाड़ आ गई या फिर बारिश नहीं होई सूखा पड़ गया तो किसान का नुकसान होगा तो हमें पता कि मॉन्सून घराब होगा तो यह तो पक्का है किसान का supply जब supply ज़ादा है तो demand को meet कर रहा है supply और जब demand को meet करेगा supply तब क्या होगा prices जो होंगे वो low हो जाएंगे और prices इतने low हो जाते हैं कि किसान को बड़ी दिक्कते आजाती है तो आपको यह concept भी यह economy का concept है यह concept भी आपको अच्छे से अपने mind में रखना है अक्सर लोग इन सब concept पर काम नहीं करते हैं तो यह होती है analytical thinking right जो होते है critically analyze करो अपने answer को तो आपको यह critically analyze करना है क्योंकि जो normal preparation करना है वो बोलेंगे कि monsoon मौनसुन अच्छा है जिस दिन मौनसून नहीं आया वह मौनसून घराब हो गया माद खराब मौनसून मतलब किसान के लिए दिक्कत बाड़ा आगयी किसान के लिए दिक्कत और यह फिर हम यह बोल देते हैं कि कि ये ड्रॉट आ गया, मतलब कि सूखा पढ़ गया, तो किसान के लिए दिक्कत, ठीक है, ये जनरल ही हम बोलते हैं, बट अच्छे मौनसून पर भी किसान के लिए दिक्कत होती ही, ये कोई नहीं बताता, तो आप, आपने सीख लिया, अब आप से, आप, अपने मेंस के आंस कम है, तो उसमें किसान को अच्छा पैसा मिल जाएगा, कि demand जादा है, supply कम है, price increase होगी, तो उसमें अच्छा benefit मिल जाता है किसान को, तो यह बी कहा गया है, अब कि इससे किसान को नुकसान नहीं होगा, किसान को अच्छी income मिलेगी, क्योंकि surplus भी अगर होता है, यानि कि production ज 80% से भी जादा import कराते हैं राइट दूसरी countries है petroleum rich countries है अब इसके disadvantage और challenge हम लोग को क्या देखने को बोल रहा है सबसे बड़ा disadvantage और challenge यह है customer acceptance का सबसे बड़ा disadvantage और challenge क्योंकि ownership का cost काफी high है अब ऐसे engine जो होंगे वो काफी महेंगे लगेंगे अब जब महेंगे engine लगेंगे इस प्रकार के तो कीमती होंगे और कीमत जो है वो गाडियों की बढ़ जाएगी तो वो बड़ी दिक्कत आजएगी लोगों को ऐसी गाडिया करीदने में अब कहने को बोलते हैं कि ये तो long term के लिए अच्छा है अरे बट जेब में पैसा भी तो इनसान लेगा तो प्रेक्टिकल अप्रोच अगर अपना है रियल वर्ड में तो भले ही आप उसकी कीमत जो है वो बीस लाग कर दो क्या पचास लाग कर दो बट सामने आले के बस उत्ता पैसा होना भी तो चाहिए गाड़ी को लेने में अब लोन लेकर थो ना लेगा वो लोन लेकर लेगा तो हालत खराब हो जागी उसकी लोन भरने म तो उससे बेटर है कि आप अपने पास investment करो कही पैसा लगाओ बचाओ गोल्ड खरीद लो राइट वो जादर जरूरी होता है उससे बेटर है कि आप फालतु में बैंक को खिलाने से बेटर है कि पात साल रुख जाओ अब 10 साल की बात करिए ना कि 10 साल में आपको गाड़ी की लिए निए पाथ साल रुख जाओ का investment कर तो पाथ साल कर अच्छी जगा investment कर को एड़ाई साल में गाड़ी खरीद लोगे बट कम से कम आपको लोन वोन के चक्कर में तो नहीं फसना पड़ेगा और लोन के चक्कर में मतलब कि आप अपनी महनत की कमाई गवा रहो और समाते और जल्दी अपने लोन को चुका देते हैं तो लोन किस परपस के लिए बिजनेस एक्टिवटी के लिए बट लोग हमारे आप आजकल तो मोबाइल फोन भी लोन पर जो हो लिए जाते हैं यह बड़ी दिक्कत हैं आजकल चल रही है राइट चलो एनिवेस रणिंग क लोग को देखने को मुल रही है लोवर फ्यूल एफिशेंसी अब इसमें प्रॉब्लम यह है यह भी बताया जा रहा है कि माइलेच माइलेच की बड़ी एक लीटर आप पेट्रोल पे डाली चला होगे तो 40 किलोमेटर एक्जांबल के दूर बाइक की बात कर रहो मैं 40 किलोम इस पर यह भी बताया रहा है कि थोड़ी से एफिशेंसी जो होती हो कम हो जाती है तो यह एक बड़ा डिसाडवांटेज और चालेंज है फ्लैक्स फ्यूल इंजन की कॉस्ट भी जो होती है वो काफी जादा हम लोग को देखने को मलती क्योंकि उसकी केमिकल प्रॉपर्टी इसकी जो कमशन की जो पावर है वो काफी कम हम लोग को देखने को मिल रहे तो इसकी प्रॉपर्टी अलग होती है और गैसोलीन से प्रॉपर्टी अलग है इससे भी अलग है तो यह बड़ी दिक्कत क्रेट करते था लुगत अब इंजन में एक प्रोटेक्टिव ऑईल फिल को मिलता है कि उसको फार देता है उस particular protective layer को फार देता है जो कि गाड़ी के लिए काफी नुकसान दाया है कि तो उसका maintenance cost जो है हो काफी हाई हो जाता है रइट यह चीज हम लोग को इसकी देखने को बलती तो इसके बारे में आपको general सा idea होना चाहिए जानकारी होनी चाहिए अ और नासा क्या कर रहा है इस वाइपर मिशन के थ्रू अपने एक रोबोट को यानि कि रोवर आप बोल सकते हो यह रोवर रोबोट को मून पर भेज़ेगा चांद पर बेज़ेगा और चांद के कौन से इलाके पर पोलार इलाके पर चांद के पोलार इलाके पर और एक्जेक् कर सके कुछ समय तक क्योंकि human mission आने वाले समय में होने वाले मून के लिए रवाना होने वाले हैं तो उसके लिए यह पूरी जानकरी ले रहा है तो यह प्रकार से investigation करेगा महाँ पर जाकर साउथ पुलार छेतर पर चांद के और क्या करेगा investigate करेगा तो यह चीज़ आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है और क्या investigate करेगा कि locally available resources जो हैं तो क्या वो इतने परियाप्त हैं कि human वहाँ पर sustain कर सके local available resources से और mobile robot यह हम लोग को देखने को मिल रहा है और NASA का commercial lunar payload service ज रहा है objective यह है कि moon के south pole छेतर को explore करना lunar resource को map करना कि moon में क्या-क्या चीज़ अविलिबल है और पानी पानी का concentration कितना है उसकी भी जानकारी लेना आकलन करना साथी साथ future landing site यानि कि आने वाले समय में humans वहाँ पर जाएंगे तो किस जगह पर उनको उतरना है तो उसकी information जो है वो collect करना Artemis program के लिए और water के resources वहाँ पर है की नहीं और दूसरी resources वहाँ पर है की नहीं तो उसकी जानकारी लेना जिससे कि वहाँ पर याकर local resources की मदद ले सब्सक्राइब तो सिर्फ इतनी details आपको बता होनी चाहिए इस topics related अब देखिए VSS Unity Space Ship का सब orbital flight हमें देखने को मिल रही है अब देखिए आपको याद और रहा हुआ unity 22 अभी कुछ दिनों पहले हमने cover करी थी मैंने एक extra class ली थी आपकी आपको शाहिद याद आ रहो संडे आपकी एक extra class आई थी तो जिसमें ये topic मैंने cover कराया था अब unity 22 का topic repeat हो गया तो मैं भी आपको ये topic अलग से बना कर देदूँगा अलग से एक इसका separate video बन जाएगा और उसके लिए आप telegram का group join कर दीजे telegram की group में मैं share कर दूँँगा extra video को तो VSS Unity Space Ship का sub orbital flight है आपको बताए कि कुछ लोग गए है टोटल 6 लोग गए है अभी space में और space में जाकर मेरी खाल से if I am not wrong 11 जुलाई को ये mission हम लोग को देखने को मिला था तो ये space पर गए space में बिल्कु टच किया है यानि कि धर्ती के atmosphere से बहार निकले उपर से देखा धर्ती के गोल आकार को यानि कि edge तक चले गए ते जहाँ पर जाने के बाद धर्ती का गोल आकार spherical जो shape है वो दिखाई देता है तो ये गए ते महाँ पर इसमें आपको ध्यान में रखने वाली जैसी atmosphere finish होता है धर्ती का उसके बाद किसी spacecraft को आप इतनी तेजी से 20,000 km प्रती घंटे की रफ्तार से दोड़ाओगे तो आप ये मानलो कि वो gravity से बहार हो जाता और gravity से बहार होगा तो weightlessness देखने को मतलब कि लोग देखो इस प्रकार से float करने लगेंगे तो ये ऐसा mission हाँ पर लोग नजर आ रहा है सभी के सभी खुश है सभी के सभी के चेहरे पर खुशी है कभी कभी मुझे भी ऐसा लगते कि ऐसा कुछ मौका मिले ऐसे हवा में एक दम लटकने का उड़ने का कितना मज़ा आएगा तो वह experience करके हाँ पर लोग आये हैं और आने वाले समय मे और research करने के लिए ऐसे सस्ते mission का उपयोग करेंगे तो वी एसे यूनिटी spaceship छे लोगों को ले कर गया यह न्यू मेक्सिको से और धरती से ऊपर 85 किलोमीटर तक गया और वापस लॉट कर आ गया और इस trip को suborbital flight कहा जा रहा है तो question आएगा suborbital flight किया है तो 85 किलोमीटर का distance आ होता गया है तो satellites जो की धरती के orbit पर पहुचने के लिए जिस speed पर travel करती है तो horizontal speed जो होनी चाहिए 28,000 किलोमीटर प्रती घंटे या उससे जादा की होनी चाहिए ऐसी speed जो होगी धरती के atmosphere के ऊपर orbit में जब ऐसी speed होगी तब हमें देखने को मिलेगा कि satellite जो है वो gravity धरती के gravity को छोड़ देगी और इस प्रकार का महौल weightlessness का महौल जो है वो बन जाएगा तो कुछ मिंटों के लिए weightlessness का महल जो है वो travelers experience करेंगे और बहुत ही बहतरी लगेगा travelers को और इसका फाइदा क्या है माइक्रो gravity की research में भी यह काफी मददकारी होने वाली और काफी सस्ता mission ही हम लोग को देखने को मिलेगा काफी cheap हो गई इस प्रकार का आने वाली स्वाई में यह शुरू तो होई गया और यह alternative के तौर पर देखा जा सकता है राइट पैराबॉलिक फ्लाइट जो हम लोग को aero planes में देखने को मिलती है तो उनके alternative के तौर पर देखा जा सकता है zero gravity को simulate करने के लिए तो यह वाली चीज हम लोग को देखने को मिल रही है तो और वाकी unity 22 के topic को मैंने cover कराया हुए इसके बारे में मैं आपको मैं एक अलग short video बना दूँगा इसका आप और post कर दूँगा तो यह था guys last topic और इसी के साथ हमारा अचका lecture finish होता है और मैंने आपको अगर जितने भी topic पढ़ा अच्छे से आपको सौंज में आ गए है like का बटन ज़रूर hit कीजिएगा चैनल को subscribe किये बिना मत जाईएगा और देखिए कुछ courses हमारे available हैं अगर आप seriously civil services की तैयारी कर रह है वैसे तो मेरे सभी जितने भी serious students है सभी courses लेता है तो syllabus के according syllabus के according आपको पूरा content मिलता है पूरे video lectures इसमें available है हर एक topic का concept आपको clear किया जाता है आपको study material PDF के form में दिया जाता है और आपको prelims और mains के practice करने के लिए question भी आपको lecture के दुरान provide किये जाते हैं तो आप देख सक ने पूरी details screen पर लिखी हुई है फिर भी कोई समस्या आती है तो मेरे number पर whatsapp या telegram के तुरू आप मुझसे contact कर सकते हैं वैसे हमारा environment का course है हमारा economics का course है CSET का course अविलेबल है history का course अविलेबल है और UPSC की test series भी available है और current affairs के notes बनाने के आपको आपको अवशक्ता नहीं है मातर 100 रुपीस पर मन्त की fees में आपको ये सब facility provide की जाती है एक offer भी है इस offer को भी आप ले सकते हैं और current affairs के questions अगर आपको practice करने के लिए चाहिए तो वो facility भी available है ठीक है और कोई समस्या आती ही तो मैं आपको बताई दिया आपको कहाँ पर contact करना है तो चलो फिर मैं आप से मिलूँगा नेक्स लेक्चर में तब तक लिए बाबाई टेक क्यार, have a great day ahead, tada